ऋषि कपूर ने Juhi Chawla के साथ कई सुपरहिट फिल्में दी। शादी के बाद भी अभिनेत्री से जुड़ता रहा नाम। हेलो दोस्तों, मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ऋषि कपूर और Juhi Chawla के बारे में। वीडियो को फुल वॉच कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, ताकि मैं इसी तरीके से नई नई खबरें आप तक पहुंचाती रहूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से मैं यही कहना चाहती हूँ कि वीडियो को फुल वॉच किया करें, क्योंकि एक वीडियो बनाने में बहुत समय लग जाता है। पहले मेरा कुकिंग चैनल था, आप लोगों को तो पता ही होगा। मैंने कंटेंट चेंज किया है, इसीलिए मैं इस लाइन में बिल्कुल new हूँ और मैं अपने चैनल पर बिल्कुल सच्ची खबरें ही दिखाती हूँ, बनावटी बिल्कुल नहीं दिखाती हूँ। जो होता है मैं वही दिखाती हूँ। और देखते हैं आप लोग, मेरी वीडियो बहुत छोटी-छोटी होती है, तीन मिनट की, चार मिनट की, क्योंकि मैं शॉर्टकट में ही बता देती हूँ, लंबी वीडियो नहीं बनाती हूँ, ताकि लोगों के पास समय नहीं होता है वीडियो को फुल वॉच करने के लिए। Bollywood के दिग्गज कलाकार ऋषि कपूर का छिहत्तर साल की उम्र में निधन हो गया था। निधन के बाद पूरा देश शोक में डूबा हुआ था। हर कोई अपने अपने शब्दों में ऋषि कपूर को याद कर रहे थे और उन्हें श्रद्धांजलि भी दे रहे थे। उन्नीस सौ सत्तर में फिल्मी दुनिया में कदम रखने वाले ऋषि कपूर ने कई सुपरहिट फिल्में दी है दोस्तों। उन्हें Bollywood का चॉकलेटी बॉय कहा जाता था। अपने फिल्मी करियर के दौरान ऋषि कपूर का नाम कई हसीनाओं के साथ जुड़ा, लेकिन सबसे ज्यादा चर्चा Juhi Chawla के साथ रही है दोस्तों। नब्बे के दशक की सुपरहिट जोड़ी थी ऋषि कपूर Juhi Chawla की जोड़ी। ऋषि कपूर ने Juhi Chawla के साथ नब्बे के दशक की बोल राधा बोल, दरार, ईना मीना डिक्का और साजन का घर जैसी कई फिल्में की। इनमें से कई सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी दोस्तों। उस दौरान ऋषि कपूर और Juhi Chawla की जोड़ी सुपरहिट हुआ करती थी। साथ ही दोनों कलाकारों के अफेयर की चर्चाएं भी जोरों पर हुआ करती थी। ऋषि कपूर की शादी के बाद भी Juhi Chawla के साथ उनका नाम जोड़ा जाता था दोस्तों। साल 2018 के सितंबर महीने में ऋषि कपूर और Juhi Chawla को लेकर एक फिल्म बनाने का ऐलान हुआ था दोस्तों। करीब 25 साल बाद दोनों सितारे एक साथ नजर आने वाले थे, लेकिन कुछ ही दिनों बाद ऋषि कपूर को कैंसर होने की पुष्टि हुई और वह इलाज कराने अमेरिका चले गए। इस फिल्म के दिल्ली में कई सीन फिल्माए जा चुके थे दोस्तों। ऋषि कपूर का नाम डिम्पल कपाड़िया, दिव्या भारती और Juhi Chawla जैसी बड़ी अभिनेत्रियों के साथ नाम जुड़ा। इस बीच नब्बे के दशक में Juhi Chawla से उनके अफेयर की खबरें सामने आने लगी। कहा तो यहाँ तक जाता है दोस्तों कि ऋषि कपूर की हरकतों से परेशान होकर एक बार नीतू सिंह घर छोड़कर चली गई थी, लेकिन किसी तरीके से ऋषि कपूर उन्हें मनाकर वापस ले आए। खुद नीतू कपूर ने एक इंटरव्यू में कहा था, ऐसा नहीं है कि मुझे शादी के बाद ऋषि कपूर का अफेयर के बारे में पता नहीं था, लेकिन मैं सब कुछ जानकर भी अनजान बनी रहती थी, क्योंकि मुझे अपनी शादी बचानी थी। ऋषि कपूर ने खुद एक इंटरव्यू में इस बात को कबूला था कि उनके नीतू के अलावा शादी से पहले उनकी कई गर्लफ्रेंड रही है। ऋषि कपूर और Juhi Chawla ने उन्नीस सौ नवासी में चांदनी फिल्म किया, उन्नीस सौ बानवे में रिश्ता हो तो ऐसा और बोल राधा बोल, उन्नीस सौ तिरानवे में इज्जत की रोटी, उन्नीस सौ चौरानवे में साजन का घर और घर की इज्जत और ईना मीना डिक्का और उन्नीस सौ छियानवे में दरार जैसी फिल्मों में एक साथ काम किया है दोस्तों।
तो दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि ऋषि कपूर और Juhi Chawla के रियल स्टोरी आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, ताकि मैं इस तरीके से नई नई खबरें आप तक पहुँचाती रहूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।